थर्ड राउंड का ऑफिशियल कट ऑफ आज के इस वीडियो में जानने वाले हैं। उसके बाद में आपको भी पता चल जाएगा कि फोर्थ राउंड के बाद में आपको अपग्रेडेशन करना चाहिए या नहीं करना चाहिए, उसके बारे में मैं भी इस वीडियो में हम लास्ट में चर्चा करेंगे। Hello everyone, welcome back on your YouTube channel SCL group of agriculture. देखो, इस वीडियो में मैं आपको ऑफिशियली दिखा दूंगा कि इस रैंक तक आपको कॉलेज मिला है, ठीक है। और काफ़ी ऐसे स्टूडेंट होते हैं जिनको इस रैंक पर कॉलेज नहीं मिला है। तो पहली बात तो है कि भाई चॉइस प्रेफरेंस बहुत ज़्यादा मैटर करती है, ठीक है। और कुछ होता है कि आपका स्टेट भी मैटर करता है कि आप किस स्टेट से बिलोंग करते हो। कुछ स्टेट का थोड़ा कट ऑफ कम ज़्यादा भी जाता है, क्योंकि उसके भी अलग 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 रूल्स एंड रेगुलेशन होते हैं जो मैंने पहले आपको बता रखे हैं, ठीक है। तो जान लेते हैं सभी कोर्स का अलग अलग करके कट ऑफ, जितने मेरे पास में जिस कोर्स का ऑफिशियली डाटा मिला है उनका, ठीक है। सबसे पहले मैं बात करता हूं Bsc Agriculture में, तो जनरल कैटेगरी में भाई 6550 तक जहां तक हमारे पेड काउंसलिंग के स्टूडेंट थे उनको मिला है, ठीक है। और हो सकता किसी स्टूडेंट को इससे भी ज़्यादा रैंक तक मिल जाए, लेकिन मेरे पास में यही डाटा है। अगर आपको इसी से ज़्यादा रैंक पर मिला है तो आप एक बार कमेंट में कमेंट ज़रूर करें कि आपको जो मैं कट ऑफ बता रहा हूँ उससे ज़्यादा रैंक पर भी मिला है, तो आप एक बार कमेंट ज़रूर करना, ठीक है। ओबीसी कैटेगरी में छः हज़ार नौ सौ साठ तक आपका भाई वसंतराव परभनी महाराष्ट्र में कॉलेज मिला है, ठीक है। ईडब्ल्यूएस में 6700 रैंक पर, एससी कैटेगरी में 12720 पर और एसटी कैटेगरी में 13554 तक दिलाए। हाँ, हो सकता है कुछ ऐसे स्टूडेंट जिनको इस रैंक पर भी नहीं मिला है। तो सबसे इंपॉर्टेंट बात होती है भाई चॉइस प्रीफरेंस, जितना अच्छा आपने चॉइस प्रीफरेंस किया है वो मैटर करता है। अगर आपका चॉइस प्रीफरेंस सही नहीं है तो थोड़ा हो सकता है कि इस रैंक पर भी आपको नहीं मिले। और मॉपअप राउंड में अगर आप अच्छे से चॉइस प्रीफरेंस करते हो तो आपको हो सकता है, क्योंकि मॉपअप राउंड में भी भाई काफ़ी सीटें वैकेंट रहेगी, तो अभी से अवेयर रहे। जिनको नहीं मिला अभी टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है, आपको फिर से एक नया चॉइस प्रीफरेंस फिल करने का मौका देगा, ठीक है। और एक बता देता हूँ, जिन स्टूडेंट को मॉपअप राउंड में काउंसलिंग करवानी है तो हमारे पेड काउंसलिंग का फोर नाइन्टी नाइन चार्ज है, ठीक है। अगर अच्छा चॉइस प्रीफरेंस हमारी टीम के द्वारा आपको चॉइस प्रीफरेंस फिल करके चाहिए तो आप पेड प्रोग्राम को ज्वाइन कर सकते हैं, जिसमें हम आपको चॉइस प्रीफरेंस भर के देंगे। हर कम जो भी यूनिवर्सिटी आपको मिलती है उनकी कंप्लीट इन्फॉर्मेशन आपको प्रोवाइड करवाएंगे, और भी आपके कोई डाउट होंगे वो भी हम हंड्रेड परसेंट आपके सॉल्व कर, करते हैं, ठीक है। तो आप अगर इंटरेस्टेड है तो आप ज्वाइन कर सकते हैं। प्लीज़ कॉल मत करें, कोई भी आप मैसेज करके नीचे नंबर दे रखे हैं उन पर मैसेज करके छोड़ दे, कॉल प्लीज़ मत करें, ठीक है। उसके बाद में Bsc Horticulture में जनरल कैटेगरी में 8700 रैंक पर श्रीकोंडा मिला है। उसके बाद में श्रीकोंडा लक्ष्मण, लक्ष्मण एग्री वो हॉर्टिकल्चर यूनिवर्सिटी जो आपका तेलंगाना में है।
ओबीसी में 9700 पे, ईडब्ल्यूएस में 9157 पे मिला है, एससी कैटेगरी में 16300 और एसटी कैटेगरी में 17000 रैंक तक मिला है। इससे ज़्यादा भी अगर किसी स्टूडेंट को मिला है तो प्लीज़ आप कमेंट ज़रूर करें। ऐसा नहीं है कि इससे ज़्यादा रैंक पे नहीं मिला, ये कोई क्लोजिंग कट ऑफ नहीं है, ठीक है, क्योंकि ICAR ऑफिशियल कट ऑफ देता नहीं है। जितना कट ऑफ डाटा हमें स्टूडेंट के द्वारा मिलते हैं वही हम बताते हैं। जितने स्टूडेंट हमारे पेड काउंसलिंग में थे उनको किस रैंक पर मिला है उसी के बेस पर हम आपको बताते हैं, ठीक है। फॉरेस्ट्री में बता दूँ कि जनरल कैटेगरी में 9870 पर भी भाई मिला है, ठीक है। ओबीसी में 9955 तक, ईडब्ल्यूएस में 9908 रैंक पर, एसटी में 18135 रैंक पर भी फॉरेस्ट्री मिला है, एसटी कैटेगरी में 17972। और जो यूपीएस कैटेगरी से, पीडब्ल्यू कैटेगरी से होते हैं तो उनका रैंक चाहे कितना भी हो भाई, साठ साठ सत्तर सत्तर हज़ार तक भी बच्चों को मिल जाता, वो कोई मैटर भी नहीं करता है, वो कोई कट ऑफ इतना खास नहीं है, जो एग्जाम जिन्होंने दिया है उनका सिलेक्शन हो जाता है, ठीक है। अब देखो, अब बायोटेक्नोलॉजी के लिए मेरे पास में कोई ऑफिशियल डाटा नहीं है, लेकिन 8500 रैंक तक एक दो बच्चों को मुझे मिला था जो जनरल ओबीसी कैटेगरी के थे, तो ओबीसी जनरल ईडब्ल्यूएस में साढ़े आठ हज़ार रैंक तक बायोटेक्नोलॉजी मिला है और एससी एसटी कैटेगरी में बीस हज़ार रैंक तक भी बच्चों को बायोटेक्नोलॉजी मिला है, ठीक है। अब फिशरीज के लिए देखो, फिशरीज में आपको पता है कि वैसे सीटें भी कम है और स्टूडेंट भी कम मिलते हैं, तो मेरे पास में कोई ऑफिशियल डाटा है नहीं। एक बच्चे का अलॉटमेंट लेटर है वो मैं आपको दिखा देता हूँ, जिससे आपको थोड़ा अनुमान हो जाएगा, आप चेकआउट कर सकते हैं इसको। तो इसमें इतना साफ तो आपको शायद नहीं दिखेगा क्योंकि मैंने इसमें स्लाइड पे लेके आया हूँ। ग्यारह हज़ार सात सौ पैंतीस रैंक रैंक है, जनरल कैटेगरी का स्टूडेंट है। इसको देखो, आचार्य नरेंद्र देव जो आपका फैजाबाद में यूनिवर्सिटी है, ठीक है, अयोध्या में, वो सॉरी अयोध्या में यूनिवर्सिटी है आचार्य नरेंद्र देव यूनिवर्सिटी, वो इसको थर्ड राउंड में मिला है, ठीक है। तो देख सकते हो कि इस रैंक तक आपको फॉरेस्ट्री अगर हो सकता है कि बच्चों को मतलब सॉरी फिशरीज साइंस है लगभग बारह तेरह हज़ार तक भी मिला हो, और S C S T category में बाईस तेईस हज़ार तक भी मिला हो। तो मेरे पास में जितना डाटा था ये एक ही स्टूडेंट का फिशरीज का था, मैंने आपको दिखा दिया। बाकी जितनी चीज़ें थी मैंने आपको एकदम ऑफिशियली दिखा दी, ठीक है। अगर आपको पर्सनलाइज्ड काउंसलिंग की नीड है, आप हमारा पर्सनल काउंसलिंग ज्वाइन करना चाहते हैं, पेड प्रोग्राम ज्वाइन करना चाहते हैं, तो आप एक बार मैसेज ज़रूर करें, मैं पूरा प्रोसेस आपको समझा दूंगा, ठीक है। अगर आप इंटरेस्टेड हैं और आपकी मतलब बहुत ज़्यादा रैंक होने पर आपको कॉलेज में एडमिशन लेना है, चाहते हो कॉलेज में एडमिशन लेना, तो ज़रूर ज्वाइन करें। जो कट ऑफ मैंने आपको बताई है उससे आपको आइडिया हो गया। अगर इस रैंक पर भी आपको नहीं मिला है तो आप पेड प्रोग्राम ज्वाइन जरूर कर लें, ठीक है। वीडियो अच्छा लगा तो यार चैनल को सब्सक्राइब कर देना और अपने दोस्तों तक इस वीडियो को ज़रूर शेयर करना। मिलता हूँ किसी नए वीडियो में, तब तक के लिए स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए, देखते रहिए SCL group of agriculture का YouTube channel. Thank you, thank you very much.